ये है 2023 की new T V S Ronin 225 B S six जो कि Base Model है। आज की इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं इस बाइक का फुल्ली डिटेल में रिव्यू करने वाला हूँ। आज हम देखेंगे इस बाइक के अंदर हमें क्या क्या न्यू फीचर्स देखने को मिलते हैं। ओवरऑल इस बाइक की on road price, mileage, top speed सारी जानकारी दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल में देने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले special thanks to Shelar TVS. अगर दोस्तों आपको टीवीएस का कोई भी प्रोडक्ट देखना होगा तो Showroom की सारी कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। So we can start this review. सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस बाइक के फ्रंट लुक से। तो फ्रंट से एक बार आप लुक देख लो। ये जो है लुक दोस्तों मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट लुक से। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं, जो कि एलईडी इंडिकेटर है। बाकी हेडलाइट की बात की जाए तो कुछ इस टाइप की दोस्तों आपको हेडलाइट देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों एक बार मैं आपको इसकी हेडलाइट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख लो साइड में कुछ इस टाइप की फिनिशिंग और बीच में दोस्तों यहाँ पर आपको टी शेप की एलईडी डीआरएल देखने को मिलती है, जो कि टी शेप की है। एंड ऊपर में दोस्तों यहाँ पर आपको इसका लो बीम और नीचे के अंदर दोस्तों यहाँ पर आपको इसका जो है हाई बीम देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर दोस्तों आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प सेटअप देखने को मिलता है। बाकी इसके आप इंडिकेटर देख लो, एक बार मैं आपको इसके इंडिकेटर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर मैं इसके फुल्ली एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलते हैं, जो कि एक अच्छी बात है दोस्तों। बाकी इस बाइक के नीचे की साइड में लगने वाली है हमारी हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट। बाकी इसका आप लुक देख लो। इस बाइक की सस्पेंशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको अपसाइड डाउन फोर्क सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, जो कि 31 mm के सस्पेंशन है। बाकी इसका आप लुक देख लो, जो कि ब्लैक एंड सिल्वर फिनिशिंग के साथ आते हैं। बाकी मरगाड़ का दोस्तों एक बार आप लुक देख लो, यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ इसका मरगाड़ देखने को मिलता है, जो कि कुछ इस टाइप का दोस्तों मरगाड़ है, जो कि आपको ब्लैक ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ देखने को मिलता है। बाकी मरगाड़ के पीछे का भी लुक देख लो, तो यहाँ पर आपको फुल्ली फाइबर बॉडी के साथ इसका मरगाड़ देखने को मिलता है। सो दोस्तों अभी हम बात करते हैं इस बाइक के ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग की अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको फ्रंट में सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है, जो कि फ्रंट में दोस्तों यहाँ पर आपको 300 mm का डिस्क सेटअप देखने को मिलता है, जो कि सिंगल चैनल एबीएस के साथ आता है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको एबीएस जो है वो फ्रंट में देखने को मिलता है। बाकी इसके कैलिपर्स भी अच्छे हैं। टायर साइज की बात की जाए तो फ्रंट में यहाँ पर आपको 110 बाय सत्तर सत्रह का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है, जो कि 17 इंच के diamond cut alloy wheel setup के साथ आता है। बाकी टायर का लुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस बाइक के हैंडल बार की बात की जाए तो कुछ इस टाइप का आपको इसका हैंडल बार देखने को मिलता है। बाकी साइड मिरर्स की बात की जाए तो बहुत ही अच्छे इसके साइड मिरर्स हमें देखने को मिलते हैं, जो कि इस बाइक को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक देते हैं। बाकी अभी हम बात करते हैं इस बाइक के मीटर कंसोल के बारे में। कुछ इस टाइप का आपको इसका मीटर कंसोल देखने को मिलता है। सो की की बात की जाए तो दोस्तों की का आप लुक देख लो, यहाँ पर इसके टी शेप कुछ जो है लुक देखने को मिलता है। सो की को यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के स्विचेस के बारे में। तो स्विचेस आप देख लो, यहाँ पर आपको बार एंड देखने को मिलते हैं, जो कि ब्लैक फिनिशिंग के साथ है। बाकी यहाँ पे इस बाइक का clutch passing switch, low beam, high beam switch, indicator switch और नीचे में यहाँ पर हमें इसका हॉर्न स्विच देखने को मिलता है। उस साइड की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर आपको बीच में आप एक बार हैंडल बार का लुक देख लो, ब्लैक फिनिशिंग के साथ है। बाकी यहाँ पर आपको इंजन किल स्विच देखने को मिलता है। नीचे में यहाँ पर आपको हजार्ड का स्विच ऊपर में दोस्तों यहाँ पर आपको मोड का स्विच देखने को मिलता है। बाकी ये जो है दोस्तों इस बाइक का हजार्ड इंडिकेटर का स्विच है। सो हजार्ड लाइट्स को ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ पर आपको इसका सेल्फ स्टार्ट स्विच देखने को मिलता है। मोड का एक बार आप बटन देख लो। बाकी फ्रंट ब्रेक लीवर वगैरह देखने को मिलता है। बाकी अभी हम बात करते हैं इस बाइक के मीटर कंसोल के बारे में। एक बार आप इसका लुक देख लो। तो यहाँ पर मैं जो है दोस्तों इसका फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है। बाकी फिर से दोस्तों मैं इसको आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। सो देख लो दोस्तों कुछ इस टाइप से ये जो ऑन होने वाला है। बाकी इसके इन्फॉर्मेशन की बात की जाए तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर में जो यहाँ पर न्यूट्रल की लाइट देखने को मिलती है, उसके साथ में इंजन चेक लाइट। उस साइड की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर की लाइट, उसके साथ में फ्यूल गेज की लाइट। ऊपर की बात की जाए दोस्तों यहाँ पर आपको पासिंग की लाइट देखने को मिलती है। एक बार आप देख लो यहाँ पर आपको हज़ार इंडिकेटर स्विच की लाइट देखने को मिलती है, बाकी एबीएस की लाइट। उसी के साथ में दोस्तों बाकी सारे यहाँ पर आपको इंडिकेशन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको side stand cut off switch की लाइट देखने को मिलती है, जो कि सेफ्टी के लिए अच्छी बात है। बाकी ऊपर में दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इसके इंडिकेशन देखने को मिलते हैं, आप देख लो एक बार। पासिंग स्विच की लाइट, बाकी सर्विस रिमाइंडर, बाकी इसकी वार्निंग की लाइट, ये सारी इंडिकेशन दोस्तों इस मीटर के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। जैसे ही मैं इस बाइक के स्टैंड को जो है बंद करूंगा तो देख लो आप इसकी इंडिकेशन लाइट जो है दोस्तों वैसे ही बंद हो जाएगी। आप देख लो यहाँ पर फाइनली इसकी लाइट बंद हो चुकी है। तो सेफ्टी के लिए दोस्तों इंजन का टॉप स्विच सेंसर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एक बार आप इस बाइक के हज़ार इंडिकेटर्स का लुक देख लो। सो देख लो दोस्तों बहुत ही अच्छा यहाँ पर आपको इसका फीचर देखने को मिलता है, जो कि हज़ार इंडिकेटर का स्विच है दोस्तों। सो चार ही दोस्तों यहाँ पर आपको इंडिकेटर जो है ऑन होने वाले हैं। बाकी यहाँ पर मैं इसको बंद कर देता हूँ। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में। यहाँ पर आपको टीवीएस का लोगो, यहाँ पर आपको मोड और सेट के बटन देखने को मिलते हैं। बाकी यहाँ पर आपको गियर इंडिकेटर देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख लो यहाँ पर मैंने जो है गियर शिफ्ट किया है, यहाँ पर शो हो चुका है। ऊपर में यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर, उसके साथ में यहाँ पर आपको दोस्तों इसका क्लॉक। साइड की बात की जाए तो यहाँ पर आपको इसका स्पीडोमीटर, यहाँ पर आपको जो है किलोमीटर की warning, trip A trip B, यहाँ पर आपको इसका फ्यूल गेज वगैरह देखने को मिलता है। एंड नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको इसका डिस्टेंस टू एम्प्टी फीचर देखने को मिलता है। सो जैसे ही दोस्तों मैं मोड के बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आप देख लो यहाँ पर हमें जो इसका अर्बन और रेन मोड देखने को मिलता है, जो कि इस बाइक के अंदर दोस्तों आपको इसके दो मोड देखने को मिलते हैं। रियल टाइम माइलेज इंडिकेटर, ये सारे दोस्तों फीचर्स इस बाइक के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। बाकी अभी हम बात करते हैं इस बाइक के टैंक के बारे में। यहाँ पर मैं इसका चौदह लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर ऊपर जो इसका फ्यूल टैंक का लॉक है, जो कि ब्लैक एंड सिल्वर फिनिशिंग के साथ आता है। बाकी फ्यूल टैंक जो है दोस्तों इसका लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। साइड लुक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिशिंग के साथ टीवीएस का लोगो देखने को मिलता है, जो कि देखने के लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। बाकी साइड लुक की अगर हम बात करें तो साइड में दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ी सी सिल्वर एंड ब्लैक फिनिशिंग देखने को मिलती है। बाकी साइड के ऊपर यहाँ पर आपको Ronin की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। सीट हाइट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको सात सौ पचानवे एम एम की सीट हाइट देखने को मिलती है, जो कि दोस्तों इसकी कुशनिंग भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। सीट का दोस्तों एक बार आप लुक देख लो। बाकी पीछे में जो है दोस्तों इसके हमें हैंडल्स देखने को मिलते हैं, जो कि ग्रैब हैंडल है, ब्लैक फिनिशिंग के साथ आते हैं। तो ये जो है हैंडल इस बाइक को बहुत ही अच्छा लुक देते हैं। रियर साइड की बात की जाए तो यहाँ पर आपको एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है। तो एक बार दोस्तों आप इसका लुक नोटिस कर लो, यहाँ पर आपको फुल्ली एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पर आपको इसके एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं।
सो इसका कॉम्बिनेशन दोस्तों बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर आपको टीवीएस का लोगो, बाकी मरगार्ड जो है ब्लैक ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको इसके रिफ्लेक्टर्स वगैरह, यहाँ पर हमारे लगने वाले हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट, यहाँ पर आपको नंबर प्लेट रिफ्लेक्टर, सेफ्टी के लिए नीचे हमें जो इसका एक रिफ्लेक्टर देखने को मिलता है। बाकी रियर साइड का दोस्तों एक बार आप लुक देख लो, बहुत ही अच्छा लुक है। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के साइड लुक के बारे में। तो इंजन के फ्रंट में दोस्तों यहाँ पर आपको रेडिएटर कूलिंग सिस्टम देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पर हमें इसका सिंगल हॉर्न देखने को मिलता है। इसके साइड में दोस्तों यहाँ पर हमें जो इस बाइक का क्रैश गार्ड देखने को मिलता है, जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छा है। अभी हम आते हैं इस बाइक के इंजन की तरफ। बाकी दोस्तों इस इंजन का एक बार आप लुक देख लो। इंजन के साइड में यहाँ पर आपको टीवीएस की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। सो ये सारा पोर्शन दोस्तों आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ देखने को मिलता है। इंजन के नीचे यहाँ पर आपको मेटल बॉडी के साथ इंजन गार्ड देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। इंजन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 225 cc का oil cooled four stroke four valve F I engine देखने को मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 20.4 पीएस की पावर और 19.93 एनएम का टॉर्क। यहाँ पर हमें इसका जो है फाइव स्पीड गियरबॉक्स सेटअप देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट देखने को मिलते हैं। बाकी साइड लुक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का ब्लैक कलर का सारी गार्ड देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको ये जो है पूरा मेटल की क्वालिटी के साथ देखने को मिलता है, जो कि चेन कवर है। इसकी क्वालिटी जो है दोस्तों मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगी। बाकी यहाँ पर आपको सिंगल और डबल स्टैंड देखने को मिलता है, जो कि साइड स्टैंड सेंसर के साथ आता है, जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। बाकी उस साइड की बात की जाए तो ऑलमोस्ट दोस्तों इस बाइक का सेम ही लुक है। तो साइड से एक बार आप लुक देख लो, यहाँ पर आपको वही टीवीएस की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, जो कि इंजन के ऊपर है। बाकी उसी टाइप का यहाँ पर आपको Ronin का जो है ब्रांडिंग और बाकी सारे दोस्तों यहाँ पर आपको साइड लुक देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर मैं जो इसका ब्रेक लीवर वगैरह देखने को मिलता है, जो कि इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। बाकी साइड लुक देख लो, यहाँ पर आपको इसकी जो है ब्लैक फिनिशिंग देखने को मिलती है। एग्जॉस्ट की बात की जाए तो इसका आप लुक देख लो, जो एग्जॉस्ट का जो है दोस्तों लुक यहाँ से शुरू होता है। सो दोस्तों यहाँ पर आप इसका एग्जॉस्ट देख लो, जो कि मेटल बॉडी के साथ आता है। यहाँ पर जो हमें इसका सिल्वर फिनिशिंग के साथ एग्जॉस्ट देखने को मिलता है, जो कि ब्लैक फिनिशिंग के साथ आता है। बाकी फुल्ली मेटल बॉडी के साथ दोस्तों इस बाइक का आपको एग्जॉस्ट देखने को मिलता है। बाकी इस बाइक की मडगार्ड की बात की जाए तो प्लास्टिक का हमें इसका मडगार्ड देखने को मिलता है। ब्रेकिंग की बात की जाए तो रेयर में यहाँ पर आपको 240 mm का डिस्क सेटअप देखने को मिलता है। और टायर की बात की जाए तो 130 बाई सेवनटीन सेवनटीन के ट्यूबलेस टायर है, जो कि diamond cut alloy wheel setup के साथ आते हैं। बाकी दोस्तों इसका एबीएस जो है आपको आगे में देखने को मिलता है, पीछे में दोस्तों इस बाइक को आपको एबीएस नहीं देखने को मिलता, यानी कि दोस्तों ये जो है बाइक सिंगल चैनल एबीएस के साथ आती है। इस बाइक के माइलेज की बात की जाए तो 30 से लेकर 35 के एम तक का ये बाइक आपको माइलेज देगी। टॉप स्पीड की बात की जाए तो 140 प्लस इस बाइक की टॉप स्पीड है। बाकी वेट की बात की जाए तो 160 केजी इस बाइक का वेट है। बाकी दोस्तों इस बाइक की एक Showroom और ऑन रोड प्राइस आप लोगों को डिस्प्ले के ऊपर दिख रही होगी। सो दोस्तों अभी जो है आप इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुन लो।
इस बाइक के मॉडल की बात की जाए तो ये जो है इसका Base Model है। बाकी दूसरे मॉडल आप देख लो दोस्तों, ये जो है दोस्तों इसका टॉप मॉडल है जो कि दूसरा मॉडल है। और तीसरे कलर की बात की जाए दोस्तों तो कुछ इस टाइप का इसका कलर है। ये जो है दोस्तों इसका थर्ड मॉडल है। बाकी दोस्तों इसके अंदर हमें जो है तीन कलर देखने को मिलते हैं।